Hello my dear students, welcome to my channel. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हाइट एंड डिस्टेंस grade10 की प्रॉब्लम सम्स। तो चलिए शुरू करते हैं। The angle of elevation of an aeroplane from a point on the ground is 60 degree. यहाँ पे ओ सपोज एक पॉइंट ऑन द ग्राउंड है ये वाला, तो यहाँ पर angle of elevation of aeroplane, angle of जब हम हमारी आई ऊपर की साइड देखते हैं तो उसे कहते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन। तो एक ऑब्जर्वर खड़ा है पॉइंट ओ पे, वो एरोप्लेन को देख रहा है, तो एरोप्लेन स्काई में होता है, आई लेवल से ऊपर देखते हैं, तो इसलिए angle of elevation. Suppose point A पे एरोप्लेन है, तब कौन सा एंगल ऑफ एलिवेशन था? 60 degree. After a flight of 15 seconds the angle of elevation changes to 30 degree. 15 seconds के बाद फ्लाइट जो है वो पोजीशन ए से पोजीशन बी चली गई, तब एंगल ऑफ एलिवेशन क्या हो गया? 30 डिग्री यहाँ पे। और जब ए पे था तब क्या था एंगल ऑफ एलिवेशन? 60 डिग्री था। If the aeroplane is flying at a constant height, at a constant height of 1500 root three meters, flight जो है वो कांस्टेंट हाइट पे जा रही है, उसकी हाइट इंक्रीज नहीं हो रही है, ए से बी वो कांस्टेंट सीधा ही गया, तो 1500 उसकी, अ, हाइट थी, 1500 रूट थ्री मीटर्स उसकी हाइट थी। Find the speed of the aeroplane in kilometres per hour, तो उसकी स्पीड निकालनी है। अब ए पॉइंट जहाँ पे एरोप्लेन फ्लाई कर रहा था वहाँ से अगर स्ट्रेट लाइन नीचे खे-, अ, ड्रॉ करेंगे तो वो सी पे मिलेगी ग्राउंड पे। बी जो पॉइंट है वहाँ से भी अगर स्ट्रेट लाइन हम ड्रॉ करेंगे तो वो पॉइंट डी पे मिलेगी ग्राउंड पे। तो हमें एक ट्रायंगल मिल जाएगा O B O, O B D, ये ट्रायंगल मिलेगा। और दूसरा ट्रायंगल क्या मिलेगा? ओ ए सी, ओ ए सी, ये दूसरा ट्रायंगल मिलेगा हमें। तो उससे हम जो है वो स्पीड निकाल पाएंगे एरोप्लेन की। तो कैसे निकालते हैं चलिए देखते हैं। तो यहाँ मैंने ये ड्रॉ किया है डायग्राम, तो उसके बेसिस पर जो हमने अज्यूम किया है वो हमें नीचे लिखना होता है। तो मैंने ऑलरेडी लिखा है, पर मैं आपको डायग्राम के साथ जो लिखा है वो समझा रही हूँ। तो let O X be the horizontal ground, तो यहाँ पे ये जो हॉरिजॉन्टल ग्राउंड है ओ एक्स हम उसको मान के चलते हैं, लेट सपोज करते हैं। Let O be the point of observation, जो ओ पॉइंट है वो ऑब्जर्वेशन का है।
Let A and B be the two position of aeroplane. ये A and B be the two position of aeroplane. Let AC be perpendicular to OX. ये AC be perpendicular to OX and BD be perpendicular to OX. दोनों ही परपेंडिकुलर है, मतलब क्या हुआ, ये जो एंगल है वो 90 डिग्री बनेगा। Angle C O A, angle C O A equals to 60 degree, ये जो एंगल बना वो 60 degree, and angle D O B is equal to 30, D O B is equal to 30 degree, and A C is equal to B D is equal to one thou-, one thousand five hundred root three metres. तो क्योंकि एरोप्लेन जो है कांस्टेंट हाइट पे ट्रैवल किया है from A to B point, तो यहाँ पे ये डिस्टेंस क्या हुआ 1500 रूट थ्री, और ये डिस्टेंस भी क्या हुआ 1500 रूट थ्री की हाइट एरोप्लेन की फ्लाई करने की सेम है। अब कैसे करेंगे, from right triangle O C A, O C A जो हमारा राइट ट्रायंगल बना ओ सी ए, ये वाला जो राइट ट्रायंगल बना सी ओ ए या ओ सी ए, उसमें क्या है, उसमें, अ, उसमें हमें क्या करना है, तो हमारे पास कौन सी कौन सी वैल्यूज़ है इसमें, ओ सी की वैल्यू हमारे पास नहीं है, ए सी की वैल्यू हमारे पास है, तो हम क्या लेंगे ओ सी अपॉन ए सी, तो क्या हो जाएगा वो कॉट, और एंगल क्या है इसका 60, तो हो जाएगा कॉट 60। तो बस वही मैंने नीचे लिखा है यहाँ पर, ये रहा O C upon A C is equal to cot 60। O C क्या है हमारा, ओ सी पता नहीं है हमको, ए सी क्या है 1500 रूट थ्री, कॉट 60 का वैल्यू हमें कहाँ से लेना है, टी रेशियोज में से लेना है, उसकी वैल्यू है वन अपॉन रूट थ्री। तो ओ सी क्या हो जाएगा, ये 1500 रूट थ्री जो है न्यूमरेटर में चला जाएगा जब राइट हैंड साइड जाएगा, तो O C is equal to 1500 root three upon root three, तो रूट थ्री रूट थ्री हो गए कैंसिल, तो हमारे पास क्या बचा O C is equal to 1500 metres. तो ओ सी की हमारे पास क्या वैल्यू आई, ओ सी का वैल्यू मतलब।
मतलब ये आया वन थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड। अब नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट कैसे सॉल्व करना है। From right triangle O D B, तो राइट ट्रायंगल मैं यहाँ पे ड्रॉ करती हूँ आपके लिए, ओ डी बी, ये ओ, ये डी हुआ, ये बी हुआ, डी मतलब ninety. We have O D upon B D. O D क्या है हमको पता नहीं है, बी डी क्या है यहाँ पे one thousand five hundred root three metres is equal to cot thirty. यहाँ पे एंगल था थर्टी डिग्री। ओ डी मतलब बेस, बी डी मतलब height, base upon height is cot, तो वो हमें लेना है इस तरीके से। तो ओ डी क्या होगा, ओ डी पता नहीं है इसलिए as it is, B D की वैल्यू डालना है, कॉट थर्टी का वैल्यू टी रेशियोज में से याद करके लिखना है तो आता है रूट थ्री। तो आगे देखते हैं अभी ओ डी क्या हो जाएगा, ये one thousand five hundred root three जो है वो न्यूमरेटर में चला जाएगा, तो one thousand five hundred root three into root three, यहाँ पे जो रूट थ्री है वो मल्टीप्लाई होगा, तो root three into root three क्या हो जाएगा थ्री, तो one thousand five hundred into three, तो ओ डी क्या हो गया हमारा four thousand five hundred metres. O D क्या हो गया हमारा one thousand four thousand five hundred metres. अब हमको पहले कौन सी वैल्यू मिली थी, ओ सी की वैल्यू मिली थी, और अब हमें कौन सी मिली, ओ डी की वैल्यू मिली। तो डायग्राम मैं फिर से ड्रॉ कर रही हूँ, यहाँ पे नीचे वाला, यहाँ पे ओ है, यहाँ पे सी है और यहाँ पे डी है, ये है ए और ये है बी पॉइंट, ये ए पॉइंट, ये बी पॉइंट और ये फ्लाइट का जर्नी। तो पहले हमें क्या मिला, ओ सी मिला, फिर हमें क्या मिला, ओ डी, पूरा वैल्यू मिला। तो हमको सी डी निकालना है, तो कैसे निकलेगा, four thousand five hundred minus one thousand five hundred O C, four thousand five hundred minus छोटा वाला, तो हमें क्या मिलेगा, सी डी का वैल्यू मिलेगा थ्री थाउजेंड मीटर्स। तो सी डी का वैल्यू हमें क्या मिला, थ्री थाउजेंड मीटर्स। हमें ये सी डी का वैल्यू क्यों निकालना है, क्योंकि जितना सी डी है उतना ही ए बी है, तो कितना ट्रैवल किया डिस्टेंस वो निकालने के लिए हमें सी डी निकालना है। मीटर्स इन फिफ्टीन सेकेंड्स। तो ए टू बी पॉइंट जाने में जो फिफ्टीन सेकेंड्स लगे थे उसमें उसने डिस्टेंस कितना कवर किया, थ्री थाउजेंड मीटर्स। तो स्पीड ऑफ द एरोप्लेन कैसे निकलेगा, स्पीड का फॉर्मूला क्या है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो distance is three thousand, time is fifteen seconds, three thousand metres में है तो उसको कन्वर्ट करेंगे किलोमीटर्स में, सेकेंड्स में टाइम है तो उसको करेंगे कन्वर्ट our में।
Into sixty by thousand. तो हमने कन्वर्ट किया किलोमीटर पर आवर में, तो three thousand upon fifteen into sixty into sixty, मतलब ये हमने कन्वर्ट किया आवर में और डिवाइड बाय थाउजेंड मतलब हमने कन्वर्ट किया किलोमीटर्स में। तो क्या आ गया आंसर हमारा, seven twenty kilometres per hour. तो speed of the aeroplane is कितना मिला हमको, सेवन ट्वेंटी किलोमीटर्स पर आवर। तो आई होप आपको जो ये मेरा सम है वो समझ में आया है कि कैसे सॉल्व करना है। अगर आपको मेरे वीडियोस जो है वो समझ में आते हैं तो मेरी चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you and thanks for watching.